Hello students, welcome back GAJANAND ACADEMY YouTube channel. और आज हम पढ़ने वाले हैं chapter number 10 circles example number second. क्या कह रहा है? Two two tangents TP and TQ are drawn to a circle with a centre O. जैसे एक सर्कल है आपके पास, ठीक है सर। सेंटर क्या है सर उसका? सेंटर हो गया ओ आपके पास, ठीक है। दो टेंजेंट बनानी है, तो एक तो बन रही है टी से लेके पी तक, एक बन रही है टी से लेके क्यू तक। इसी ने बोला है TP and TQ। Centre O external point T दे रहा है। आपको प्रूफ क्या करना है? Proof that P T Q, P T Q ये angle equals to two of O P Q. O P Q तक पहुंचना है तो आपको ये ड्रॉ करना पड़ेगा। यहाँ तक समझ में आ गया? इस एंगल की बात कर रहा है, ठीक है। तो गिवन कंडीशन तो in a circle two tangents are given TQ and TP। यहाँ तक समझ में आ गया क्या? हाँ सर, यहाँ तक तो आ गया। अब मेरी बात सुनना, हमें जो प्रूफ करना है, टू प्रूफ, पहले मैं वो लिख रहा हूँ, angle P T Q equals to two of angle O P Q. अब आप अपना प्रूफ चालू करो। अब देखो, आपको एक्चुअल में ओ पी क्यू निकालना है ये एंगल, तो ये एंगल निकालने के लिए मुझे इस पूरे एंगल में से ये एंगल अगर मैं माइनस कर दूं, कौन सा वाला, केवल ये वाला, अगर मैं इस पूरे एंगल में से ये एंगल माइनस कर दूं तो ये एंगल निकल जाएगा। हाँ सर निकल। इसके लिए पहले मुझे ये एंगल पता होना चाहिए, ठीक है सर। तो पता करो, आपको पता है ओपी जो है वो परपेंडिकुलर है टीपी के है। मेरी बात सुनो, एक सेकंड इधर ध्यान दो। ये जो ओपी लाइन है परपेंडिकुलर है क्या टीपी पे? हाँ सर। कौन सा थ्योरम 10.1 कराया था? हाँ सर कराया था। रेडियस जो होती है टेंजेंट पे क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। तो आप कह सकते हो angle O P T equals to 90 degree आ गया, ठीक है सर। आगे देखो, अब आपको ये वाला एंगल निकालना है। कौन सा एंगल आपको निकालना है? एंगल इसका नाम दे दो आप टी पी क्यू, ठीक है सर। अब आपको ये एंगल निकालना है, तो आप ये देखो मेरी बात, इन अ ट्राइंगल, ये एक ट्राइंगल दिख रहा है क्या आपको? T P Q, T P Q एक ट्राइंगल दिख रहा है क्या? ये पूरा एक ट्राइंगल है, इसको छोड़ो, सबको छोड़ो, रेड से बताता हूँ मैं अलग से आपको ये चीज। एक मिनट, एक मिनट यार, क्या हो गया, डिजाइन बन गई। ये पूरा एक ट्राइंगल है, हाँ सर। अब ये ट्राइंगल के अंदर आपको पता है टीपी जो है वो टी क्यू के इक्वल है। क्यों सर? क्योंकि ये है आपके पास इक्वल टेंजेंट्स। और मैं लिखूं शॉर्ट में तो थ्योरम 10.2 यही बताती है आपको कि टेंजेंट्स एक्चुअल में क्या होते हैं, आपस में इक्वल होते हैं। अगर ये टेंजेंट इक्वल है आपके पास तो ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होगा, यानी एंगल TPQ इक्वल होगा एंगल TQP के, दोनों एंगल आपस में इक्वल हो जाएंगे। हाँ, तो मैं इन दोनों को x मान लेता हूँ, सिंपली मैं इन दोनों को x मान लेता हूँ, ठीक है। अब आप इस ट्रायंगल के अंदर इन तीनों एंगल का सम लिखो, क्या लिखो, angle TPQ plus angle TQP plus angle PTQ, इन तीनों का सम 180 होता है क्या? हाँ सर होता है। कौन सी प्रॉपर्टी है ये? Angle sum property. अब देखो TPQ की वैल्यू कितनी है सर x, TQP की वैल्यू कितनी है सर x, PTQ की वैल्यू कितनी है सर ये पता नहीं है, इसको छोड़ दो आप, नहीं पता तो इसको मत लिखो। x और x कितना हो गया, ऊपर देखना इसके बाद सीधे 2x हुआ सर, और angle PTQ as it is, क्या लिखा मैंने PTQ के। अब आपको अगर मैं एंगल x फाइंड करने को कहूं, केवल angle x, 2x equals to one eighty degree minus PTQ find करने को कहूं आपसे, तो आप कहोगे सर x का वैल्यू हो गया मेरे पास 180 डिग्री डिवाइड बाय 2 और PTQ divide by 2, भाई 2 जो है वो दोनों के नीचे चला जाएगा ना, एक के नीचे एक साथ 2 लिखेंगे तो उसके साथ इसका मतलब हो गया दोनों के नीचे। ये कट करूंगा मैं तो 90 degree minus angle PTQ, इसको मैं मेरी फर्स्ट इक्वेशन मान रहा हूं, इसको मैं मेरी सेकंड इक्वेशन। अब देखो x का वैल्यू आ गया आपके पास 90 माइनस PTQ। X कौन है सर, ये भी x है, ये भी x है, कोई भी मान लो, ठीक है, एक ही बात है। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, अरे यार इसकी मैंने स्लाइड नहीं बनाई क्या, एक मिनट रुकना यार, हम्म, ओके हाँ इधर देखो, यहां तक तो समझ में आ गया आपको, ये आपकी इक्वेशन 1 हो गई, ये आपकी इक्वेशन 2 हो गई। अब इन दोनों का यूज कर रहा हूं मैं, देखना कैसे, अब इन दोनों का मैं यूज कर रहा हूं। ओके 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 बस ओके। अब मेरी बात सुनो, अब मुझे केवल इस एंगल की बात कर रहा हूं मैं, एंगल OPQ। अगर OPQ निकालना है तो मुझे OPT में से, क्या कह रहा हूं मैं, एंगल OPT में से माइनस करना पड़ेगा एंगल TPQ।
angle T P Q, ये करना पड़ेगा कि मुझे? हाँ सर ये करना पड़ेगा आपको। इस पूरे एंगल में से, ये पूरा एंगल क्या है आपका ओ पी टी, इसमें से केवल ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला टी पी क्यू माइनस करना पड़ेगा मुझे। ठीक है सर करो। ओ पी टी की वैल्यू तो 90 डिग्री है, मैं इसको पहले फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 लिख देता हूँ। फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2, दोनों इक्वेशन देखो आप। फर्स्ट इक्वेशन में ओ पी टी की वैल्यू देखो 90 डिग्री है, हाँ सर लिख दो इसकी जगह 90 डिग्री। टी पी क्यू ये रहा आपका T P Q, T P Q actual में एक्स ही तो है, ये रहा एक्स, हाँ सर, तो इसकी जगह मैं फिलहाल के लिए पहले एक्स लिख रहा हूँ, फिर अब रिप्लेस कर दूंगा, ठीक है। अब इस एक्स का वैल्यू लिखता हूँ मैं यहाँ पे, देखना इस एक्स का वैल्यू हो गया ये 90 minus P T Q, 90 minus 90 minus P T Q और डिवाइड में 2 भी होगा, डिवाइड में 2 कहाँ चला गया इसका, ये डिवाइड में 2 भी लगाओ भाई, ठीक है, डिवाइड में ये 2 भी है यहाँ पे, डिवाइड में 2 और बाहर ये ब्रैकेट। अब बताओ समझ में आया क्या? ये आपने दोनों इक्वेशन की ये दोनों वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी। अब ब्रैकेट खोल दो, 90 minus 90 degree plus nine minus minus plus angle P T Q divide by 2, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, हाँ सर हो तो गई। तो एंगल ओ पी क्यू का वैल्यू हो गया angle P T Q divide by 2, 2 वहां जाएगा, हाँ sir, 2 of angle O P Q equal angle P T Q. अब इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, आगे पीछे करके लिख दो यार, एंगल पी टी क्यू जो है वो इक्वल है angle 2 of O P Q के। बताओ क्या नहीं आया, क्लियर है? ये 2 यहाँ आ गया और ये आ गया आपके पास, ये हो गया आपके पास हैंस प्रूव्ड। क्लियर है? Example number second completed, okay.